नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जहां दोस्तों एक लेटर आप लोगों के सामने है, यहाँ पर outsourcing कौशल रोजगार निगम के कर्मचारियों के अकाउंट, सैलरी अकाउंट से संबंधित दोस्तों ये लेटर है। देख सकते हैं haryana कौशल रोजगार निगम की तरफ से ये लेटर लिखा गया है दोस्तों। यहाँ पर फ्रॉम में कौशल रोजगार निगम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर देख सकते हैं। इसके बाद लिखा किसको गया है, ये लिखा गया है दोस्तों दोस्तों यहाँ पर Kotak Mahindra bank limited regional office sector नौ चंडीगढ़ को ये लेटर लिखा गया है। क्या है पूरा मामला, आइए जल्दी से आप लोगों को बता देते हैं। सैलरी अकाउंट से संबंधित दोस्तों ये लेटर है। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो बहुत सारे साथियों के दोस्तों कमेंट्स आ रहे थे और साथ में ईमेल भी आ रहे थे कि सर इसके बारे में ज़रूर डिटेल से बताइए, इसकी चर्चा तो बहुत सारे कर्मचारी सुन रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये लेटर बहुत कम साथियों के पास पहुंचा है, उन्होंने देखा बहुत कम है। तो दोस्तों kotak mahindra bank भी आपको सैलरी अकाउंट पर क्या-क्या benifit देने जा रहा है उसके बारे में ये लेटर लिखा गया है। जी हाँ, इससे पहले दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता होना चाहिए, HDFC Bank ने भी कुछ इसी तरह का लेटर जारी किया था। जो outsourcing कर्मचारी हैं, जो कौशल रोजगार निगम के कर्मचारी हैं, अगर वो HDFC Bank में सैलरी अकाउंट खुलवाते हैं तो उनको क्या-क्या benifit देगा HDFC Bank। तो इसी तरह का ये लेटर है दोस्तों। इसमें kotak mahindra bank क्या-क्या आपको सुविधा देगा, क्या-क्या benifit देगा अगर आप लोग अपना सैलरी अकाउंट दोस्तों kotak mahindra bank में खुलवाते हैं तो उसके संबंध में ये लेटर है। इससे पहले क्या कुछ मीटिंग हुई, क्या कुछ प्रोसीजर रहा, वो यहाँ पर बताया गया। इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी आप लोगों को एक तरह से लेने की जरूरत नहीं है। मुख्य पॉइंट ये है, अगर आप लोग अपना अकाउंट, सैलरी अकाउंट दोस्तों kotak mahindra bank में खुलवाते हैं तो आपको क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी, वो ये पॉइंट है। यहाँ पर ये सुविधाएं सारी मिलेंगी, इन एक एक करके बताएंगे आप लोगों को। यहाँ पर देखिए स्पेशल यहाँ पर लिखा गया है कि भाई कौशल रोजगार निगम को कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है अगर कोई भी कर्मचारी अगर अपना सैलरी अकाउंट दोस्तों kotak mahindra bank में खुलवाता है। और यहाँ पर ये स्पेशल बोल दिया गया है इसमें, यहाँ पर देख लीजिए, अगर कोई भी कर्मचारी अपना सैलरी अकाउंट अगर चेंज करना चाहता है, फिलहाल उसका जहाँ पर भी अकाउंट है और उस अकाउंट को वो kotak mahindra bank में खुलवाकर या तो डिपार्टमेंट या फिर वो एम्प्लॉयज खुद ही दोस्तों अगर रिक्वेस्ट भेजता है कौशल रोजगार निगम के पास कि उसका अकाउंट चेंज कर दिया जाए, सैलरी अकाउंट चेंज कर दिया जाए कि भाई अब मेरा ये अकाउंट हो गया है, मैंने कोटक महिंद्रा में खुलवा लिया है या फिर मैंने HDFC में खुलवा लिया है, यानी कि अपना उसने अकाउंट चेंज कर दिया है सैलरी अकाउंट, तो वो रिक्वेस्ट भेज सकता है और कौशल रोजगार निगम उसको चेंज कर देगा, उसको कोई आपत्ति नहीं है। देखिए यहाँ पर, ठीक है, Nigam will update change the existing salary account to Kotak Mahindra Bank salary account in the portal if the request come from department और द एम्प्लॉयज. यदि डिपार्टमेंट की तरफ से या एम्प्लॉयज की तरफ से रिक्वेस्ट आती है तो पोर्टल पर उसके अकाउंट को चेंज कर दिया जाएगा, ठीक है, तो कोई परेशानी नहीं होगी। और अकाउंट खुलवाने के लिए ज़्यादा जानकारी के लिए अगर कोई परेशानी आती है तो भी आप लोग इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। अब बात करते हैं benifit की, क्या क्या benifit देगा। सबसे पहला जो benifit है वो है जीरो बैलेंस से सैलरी अकाउंट खोला जाएगा कौशल रोजगार निगम के कर्मचारी का। कौन सा सैलरी अकाउंट होना चाहिए, सबसे मुख्य पॉइंट पहला ये है भाई सैलरी अकाउंट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप लोग जाकर पर्सनल अकाउंट वैसे ही खुलवाने, वो तो लगभग पाँच हज़ार के आसपास से शायद खुलता है जहाँ तक मुझे जानकारी है, क्योंकि एक अकाउंट था मेरा वहाँ पर कोट kotak mahindra bank में काफ़ी दिन पहले, ठीक है, तो पाँच हज़ार से वो खुलता है। अब अगर बढ़ा दिया होगा तो कुछ कह नहीं सकते। इसके बाद यहाँ पर बता दें आप लोगों को अगला जो पॉइंट है, नेचुरल डेथ कवर पर दोस्तों दो लाख रुपए मिलेंगे। जी हाँ, नेचुरल डेथ कवर है दो लाख रुपए ऑल एम्प्लॉयज, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, एप्लीकेबल ओनली if, भाई कि कब ये लागू होगा दो लाख का कवर, ये तब लागू होगा, यहाँ पर बताया गया last month salary is credit, यानी कि पिछले महीने की जो सैलरी है वो kotak mahindra bank में आनी चाहिए मृत्यु से पहले, तब ये रूल लागू होगा, दो लाख का कवर मिलेगा नेचुरल डेथ पे। इसके बाद यहाँ पर थर्ड पॉइंट है payment and partial disability cover, या sorry permanent and partial disability cover यहाँ पर मिलेगा, यदि यानी कि या तो परमानेंट या फिर पार्शियल यानी कि आंशिक रूप से अगर डिसेबिलिटी यानी कि यहाँ पर दिव्यांगता आ जाती है तो उसके लिए यहाँ पर तीस लाख का कवर इन्होंने बताया है। इसके बाद एक्सीडेंटल डेथ कवर है, एक्सीडेंटल के लिए डेथ कवर यहाँ पर दिया गया है दस लाख रुपए। कंडीशन यहाँ पर वही बताई गई है, the salary account without POS condition applicable, applicable कब होगा, लास्ट मंथ की यानी कि आखिरी महीने की, डेथ से पहले की आखिरी महीने की सैलरी kotak mahindra bank में आनी चाहिए, तब जाके ये डेथ कवर मिलेगा। यहाँ पर एक्सीडेंटल डेथ कवर दस लाख रुपए का। अगले पॉइंट में यहाँ पर बताया गया है एक्सीडेंटल डेथ कवर ऑफ पचास लाख रुपए on debit card. Debit card पर भी दोस्तों यहाँ पर पचास लाख रुपए तक का कवर है, यहाँ पर बताया गया है एक तरह से, ठीक है। Debit card subject to POS condition, POS condition तो जो कंडीशन इस पर लागू होती है डेबिट कार्ड की अलग अलग कंडीशन होती है दोस्तों, वही से पहले इन्होंने ट्रांजैक्शन दिखाई हो या फिर एक्टिव है या नहीं है आपका डेबिट कार्ड, कई तरह की कंडीशन होती है वो, ठीक है। इसके बाद आगे है जीरो बैलेंस फैमिली अकाउंट, ठीक है, तो फैमिली अकाउंट भी दोस्तों यहाँ पर जीरो बैलेंस पर खोला जाएगा, आपको ये भी सुविधा मिलेगी अगर आपका kotak mahindra bank में सैलरी अकाउंट है तो। अगली जो सुविधा आपको मिल सकती है वो है अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन मिलेगी एटीएम की अक्रॉस ऑल बैंक एटीएम। तो सभी बैंक एटीएम में दोस्तों अनलिमिटेड एटीएम ट्रांजैक्शन। जी हाँ, पता होना चाहिए आप लोगों को कि आजकल दोस्तों बैंकों ने जो एटीएम की ट्रांजैक्शन है उसको भी लिमिट कर रखा है। अगर आप उस लिमिट से बाहर जाएंगे तो आपको चार्ज देना पड़ेगा। जो फ्री की ट्रांजैक्शन है दोस्तों वो पाँच कुछ एक तरह से लिमिट कर रखी है, शायद किसी में पाँच है किसी में सात, कुछ ऐसे हैं। लेकिन यहाँ पर आपको Kotak Mahindra unlimited ATM transaction दे रहा है, उसमें आपका कोई चार्ज नहीं कटेगा, चाहे आप कितनी बार भी अपना एटीएम यूज कीजिएगा महीने में, ठीक है। तो महीने की कंडीशन होती है बहुत सारे बैंकों में। इसके बाद यहाँ पर अगला जो पॉइंट है, चाइल्ड एजुकेशन benifit भी दे रहा है अप टू चार लाख। तो चार लाख रुपए तक के चाइल्ड एजुकेशन benifit भी दे रहा है आपके सैलरी अकाउंट पर। इसके बाद अगला जो benifit है फ्री अनलिमिटेड डीडी, चेकबुक और आरटीजी R T G S और नेफ्ट, एन ई एफ टी और I am P S, यानी कि ये जो डी डी बनवाना है, चेक बुक इशू करवानी है, आर टी जी एस करवाना है, नेफ्ट करवाना है, ठीक है, तो ये सारी की सारी जो सुविधाएं हैं ये भी बहुत बार ज़रूरत पड़ती है। डी डी बनवाने की ज़रूरत पड़ती है, चेक बुक की तो ज़रूरत पड़ती ही है, बड़ी ट्रांजैक्शन करनी है, आर टी जी एस या नेफ्ट वगैरह की ज़रूरत पड़ती रहती है, ठीक है, तो इसकी सुविधा भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी सैलरी अकाउंट पर। तो यहाँ पर ये सारे के सारे बेनिफिट दोस्तों kotak mahindra bank देने जा रहा है अगर आप लोग अपना अकाउंट kotak mahindra bank में खुलवाते हैं, ओपन करवाते हैं। तो ये थी दोस्तों एक बड़ी update आप लोगों के लिए जिसकी डिमांड बहुत सारे साथी कर रहे थे, काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे। तो HDFC Bank से रिलेटेड जो benifit आपको मिल रहे हैं उसकी वीडियो भी हम उसका जो लिंक है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। दो महीने पहले हमने वो वीडियो बना दी थी आप लोगों को आ, बताने के लिए भाई HDFC Bank क्या सुविधा दे रहा है, अब कोटक महिंद्रा की क्या सुविधा है। दोनों बैंकों की सुविधा आप लोगों को अलग अलग हमने बता दी है वीडियो के माध्यम से। वीडियो का लिंक जैसा कि हमने बताया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर HDFC Bank के benifit देखने हो तो आप उस वीडियो को देख लेना, कोटक महिंद्रा के इस वीडियो में आपको मिल गए हैं, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है जिस भी अकाउंट जहां पर भी अकाउंट खुलवाना चाहते हैं। बाकी हमारा जो काम है आपको क्लियर चीज़ें बताना तो हमने बता दी है। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए update थी। अगर आप भी चाहते हैं haryana में एजुकेशन से रिलेटेड कौशल रोजगार निगम से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.